हरे कृष्णा आज के एपिसोड में मैं आपको भगवान श्री कृष्ण और रुक्मने के पुत्र प्रध्युमन के विबाहा के बारें बताऊंगी और प्रध्युमन ते पूर जनम में कौन थे भगवान शंकर ने उनको क्यों भस्म कर दिया था और साथ में उनकी जो पतनी प्रध्युमन थी वह इस जनम उनको प्रकार से मिलती है यह बताऊंगे और साथ में अक्ष्रीकर्ष्ण का विबाहा एक जामबनती से हुआ था और शत्त्य भामा से वा था तो वो कौनसे कारण बने थे जिसकी वज़ेसी भगवान श्रीक्रिश्ण को जामबती और सत्यभाम से विवाह करना पड़ा था और इसके बाद जो नेक्स्ट एपिसोड हो उसके अंदर भी मैं आपको भगवान श्री कृष्ण के जो अन्य को विवाह हुए थे उनके बारे में ही बताने बाली हूं और लास्ट में मैं आपको विश्णु कोष्ण बत भगवान की अफ्तार थी काम देव जी भगवान शंकर के करोद से भस्म हो गय थे वेही काम देव अबकी बार भगवान श्रीक्रिकृष्ण के द्वारा रुक्मण Flash ची प्रद्युमन अभी दस दिन के भी नहीं हुए थे कि शंबरा सुर वेश बदलकर सुतिका ग्रह में उन्हें हरके ले गया था। फिर उन्हें समुद्र में फेक दिया था। उसे मालूम हो गया था कि यह मेरा भावी शत्रु होगा। समुद्र में बालक प्रद्युमन को मच निगल गया उसके बाद एक मचवारे ने उसे अपने जाल में पकड़ लिया भगवान की लीला अनन्त है इसलिए वह मचवारा उस मच को पकड़ कर शम्रसुर को भेट करने ही पहुँच गया शम्रसुर के घर पर सोया उस मगर मच को ले गया और उसे काटती हुए उसके पेट से उसको वह बालक मिला उसने वह बालक शम्रसुर की दासी मायावति को समर्पित कर दिया तब नारद जी ने आकर उस दासी को बतलाया कि यह बालक कामदेव था वह उसका नाम उसका जनम श्रीक्रिष्न और रुक्मनिके पुत्र के रूप में अब यहाँ पर हुआ है वह शंकर जी ने काम देव को भस्म कर दिया था उसी दिन से वह उनकी देह का फिर से जियर के जन्म होने की प्रतिक्षा कर रही थी श्री कृष्ण की पूत्र प्रध्युमन कुछ ही समय में जवान हो गए अब रती का हाव भाव उसको प्रियतम की तरह से देखने लगा तब प्रध्युमन जी ने उनसे कहा कि आप तो मेरी माता के समान हैं तब रती ने रती कौन थी जो पूर्व जनम में रती थी वो इस जन डाले रती ने बताया कि यह शम्रा सुर्ष सैकड़ प्रकार की माया जानता है माया वती ने यह कहकर प्रध्युमन जी को महा माया नाम के विद्या सिखाई यह विद्या ऐसी है जो सब प्रकार की मायाओं का नाश कर देती है अब प्रध्युमन जी ने शम्रा सुर्ष को य जानती थी अपने पति प्रद्युमन जी को अकाश मार्ग से द्वारकापुरी में ले गए अकाश में अपने गोरी पत्नी के साथ सावले प्रद्युमन की ऐसी शुबा हो रही थी मानों बिजली और मेक का जोड़ा हो जब द्वारकापुरी में नारियों ने देखा कि प्रद्युमन जी का रंग रूप बिलकुछ श्री कृष्ण के समान है रेश्मी पितामबर घुटनों तक लंबी भुजाएं रतनारी नयन और सुन्दर मुखपर मंद मंद मुस्कान वे सब उन्हें श्री कृष्ण समझ कर स श्मृति हो गई उनकी नेत्रों से आसु बहने लगे प्रद्युमन जी का रंग रूप श्री कृष्ण के समान पाकर रुक्मन जी समझ गई कि यही मेरे खोय हुआ पुत्र है उसे समय भगवान श्री कृष्ण देव की वह वसु देव जी के साथ वहां आ पहुंचे है सुनाई माता रुकमनी उन्हें पाकर अत्यंत्र प्रसंद हुई श्री शुगदेव जी कहते हैं परिक्षित सत्रा जित भगवान सूर्य का बहुत बड़ा भक्त था अब मैं आपको बता रही हो सत्य भामा और जामवती का किस प्रकास से भगवान श्री कृष्ण से सत्रा जित को एक समयन तक मणी दी सत्रा जित उस मणी को गले में धारन करके जब द्वारका आया तब दूर से ही उसे देखकर लोगों की आखे चंद्याने लगी लोगों को लगा कि शायद यह सुर्य भगवान ही आ रहे हैं उन्होंने जाकर श्री किष्ण भगवान को सब प्रकार की सूचना दी तक भगवान हसने लगे उन्होंने सब को बताया कि यह सुर्य भगवान नहीं सत्रा जित है और यह सयमंतक मणी के कारण इतना चमक रहा है इसके बाद सत्रा जित अपने सम्रद घर चला गया वहां उसने ब्रहमनों के द्वारा समयतक मणी को एक दिया करती थी और जहां वह पूजित होकर रहती थी वहां दुर्भिक्ष महामारी ग्रहे पेड़ा सर्पभय मानसिक और शारिरिक व्यथा तथा मायावियों का उपद्रव आधि कोई भी अश्रुब काम नहीं होता था एक बार श्री कृष्ण ने सत्रजिस से कहा कि तुम यह मनी उग्रिसेन राजा को दे दो उग्रिसेन कौनते कंस के पिता जो अब मतुरा नरेश थे उनको यह मनी उनको दे दो परंदु उसने उसको अस्विकार कर दिया एक बार सत्रजित्र के भाई प्रसेन ने उस परंप्रकाश में मनी को अपने गले में धारन कर लिया और घोड़े पर सवार होकर शिकार खेलने वन में चला गया वहाँ एक सिंग ने प्रसेन को वह घोडे को मार दिया वह मनी छिन कर एक परवत की गुफा में प्रवेश कर ही रहा था कि तभी जामवान ने उसे मार डाला वह मनी ले ली और गुफा में जाकर अपने बच्चु को वह मनी खेलने के लिए दे दी सत्रजित ने सोचा कि जरूर श्रीकृष्ण ने ही मनी लेने के लिए मेरे भाई प्रसेन को मार डाला है मतलब सत्रजित को यह बात आया दिमाग में कि श्रीकृष्ण ने उनके भाई प्रसेन को मारा है जब श्रीक कृष्ण को यह पता चला कि सत्रजिद उन्हीं पर शक कर रहा है तो वह प्रसेन को ढूणने के लिए वन में चले गए भगवान श्रीक कृष्ण जिन लोगों को अपने साथ ले गए थे उन्हें बाहर खड़ा कर वे गुफा में अंदर चले गए भगवान ने देखा कि जामवान के बच्चे उस मणी से खेल रहे हैं जामवान श्रीक कृष्ण को पहचाने नहीं उन्होंने श्रीक कृष्ण को युद करने के लिलका रहा दोनों के बीच 28 दिन तक युद चलता रहा वो अंद में जामवान का शरी तूट फूट गया उत्साहच जाता रहा और शरी पसीने से लगपत हो गया तब जामवान ने भगवान श्रीक कृष्ण को नमस्कार किया वह जान गया था कि यह परमपुरिश परमात्मा श्रीक क अपनी गलती का एहसास से शुब्द होकर जामवान ने अपनी कन्या कुमारी जामवती को मनी के साथ भगवान को ही सौब दिया दौार का लोटकर भगवान ने सत्रा जित को भरी सभा में बुलाकर मनी सौब दी और मनी जिस प्रकार प्राप्त हुई थी वह कथा कह सुनाई सत्रा जित को अपने किये पर वा सोच पर बहुत पश्तावा हुआ उसने मनी समेथ अपनी कन्या सत्रा जित को भगवान श्री कृष्ण को सौब दिया भगवान ने जामवती वा सत्रा जित को लोटा दिया और कहा कि आप केवल इस मनी से निकला सोना ही हमें दे दिया करिए श्री शुक्देव जी कहते हैं परिक्षित यदिपी भगवान श्रीक किष्णु को इस बात का पता था कि लाक्षा ग्रह की आग में आग से पांडवों का बाल भी बाका नहीं हुआ है फिर भी जब उन्होंने सोचा कि कुंती और पांडव जल मरे तब उस समय का उस समय का व तब सर मिल गया कि 17जिस से मनी को हर लिया जाए इसके लिए उनहोंने शत्रच धनवा को तयार किया अकरूर और वांग के बहिकावे में शत्रच धनवा ने सोय हुए स्सथा जित है उनके पिता जो सत्र जित मैं और समय तक मरे लेकर वहां से चमपत हो गया सत्र भामा जी अपने पिता सत्र जित की मृत्त्यु से बहुत दुखी हुई यह जानकर श्री कृष्ण के साथ बलराम जी हस्तिनापुर से लौट आए और शत्ध धन्वा को मारतने तथा उससे मनी चीनने का उद्ध्योग करने लगे जब शत्ध धन्वा को यह पता चला कि श्री भी भगवान के डर से उसकी कोई मदद नहीं की तब शत्ध धन्वा ने वह समय तक मनी अगरूर जी के पास रखवा दी वह स्वें घोड़े पर सवार हो बहुत दूर निकल गया पर इंतु भगवान श्री कृष्ण ने उसका पीछा किया वह अपने चक्र से उसका सिर शत्ध धन्वा को मार डाला है तब वे दोनों डर कर द्वार का से भाग खड़े हुए अकरूर जी शफल्व के पुत्र थे शफल्क के लिए ऐसा कहा जाता है कि वे जहां भी जाते थे वहां वहां महामारी वह उब्द्रव नहीं होते थे इसी कारण एक बार काशी नरेश क राज्ये में वर्शा नहीं हो रहे थी तब उन्होंने शफल्क को अपने कन्या भया दी थी उसकी बाद उनके राज्ये में वर्शा होने लगी थी इसी कारण भगवां श्रीक्रिश्णन ने अकुरूर जी को ढुंडवाया और पास बुलाकर बात की क्योंकि उनके राज्य में भी अकुरूर जी के जाने से शारिरिक वा मांसिक कष्ट लोगों को होने लगे थे उस दौरान बलराम जी मतुलापूर चले गए थे वहां दुर्योधन ने बलराम जी से ही गदा पुत्र नहीं है तो व्यहां मनि उसकी पुत्रिय सत्ते भामा के पुत्रों की ही होनी चाहिए तव अकुरूर जी ने व्यहां मनि श्रीकृष्ण को लोटा दी तव भगवान ने व्यहां मनि अपने भाई बंदों को दिखा कर फिर दुबारा से अकुरूर जी को ही लोटा करने वाला तथा परम मंगल मैं है इसे जो इसे पढ़ता सुनता अत्वा स्मरण करता है वह सब पकार की अब कीर्थी और पापों से छूट कर शांति का अनुभव करता है तो इस पकार सत्य भामा और जामवंति का वेवा भगवान श्री कृष्ण से हुआ था और यह सयमंतक म परमाणी की जो कहानी है यह बहुत इंट्रस्टिंग है और अब समय है विष्णुकोष का विष्णुकोष में आज मैं आपको शिशुमार चक्र के बारें बता रही हूं जो लोग भी वास्तों शास्त्र में और जोतिश शास्त्र में जिनको थोड़ी भाध भी नॉलिज ह होगी तो आप लोगों ने देखा होगे कि एक एक जोतिश चक्र होता है जो शिशुमार के रूप में हैं जिसके अंदर वो एक कुंडली मारकर बैठावा पुरुष है जिसके पैर उपर है और उसका सिर्फ नीचे है उसको शिशुमार चक्र कहते हैं और उस मंत्र का क्या फाइदा है यह मैं आपको पता रहे हूं कोई कोई पुरुष भगमान की योगमाया के अधार पर जोतिश चक्र का शिशुमार के रूप में वर्णन करते हैं इसमें शिशुमार कुंडली मारे हुए और उसका मुख नीचे की ओर है उसकी पूच के सिरे पर ध्रूविस्थ यह भगमान विश्णु का सर्व दे में स्वरूप है इसका नित्यप्रती प्रातह मध्य और सायकाल के समय पवित्र और मौन होकर दर्शन करते हुए जो चिंतन करता है और जो इस मंत्र का जाप करता है मंत्र क्या है मैं आपको वह बता रहे हूं संपून जोतिरगर्णों क यह आश्रे काल चक्र स्वरूप सर्व देवाधी पती परम पुरिश परमात्मा का हम नमस्कार पूर्वक ध्यान करते हैं यह मंत्र है जो इस मंत्र का जाप करता है उसके उस समय के हुए पाप तुरंथ नश्ट हो जाते हैं तो यह था शिशुमार चक्र और इसमें जो बत अपने नेक्स्ट एपिसोड में दुबारा आप से मिलती हूं तब तक के लिए हरे कृष्णा